शौच करने से पहले ये छह गलतियां भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। पहली, सुबह उठते ही टूथपेस्ट बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि टूथपेस्ट करने से मुंह में लार बनना अचानक से कम हो जाता है। इतना ही नहीं, ये पूरे शरीर की क्रियाओं को प्रभावित करता है। दरअसल लार नहीं बनने से आपके शरीर में कई तरह के गंभीर रोग हो सकते हैं, जिसमें मुंह का कैंसर भी शामिल है। इसलिए आप सबसे पहले पानी पिएं। दूसरा, आजकल युवाओं में चाय पीकर सो जाना एक फैशन सा बन गया है। ऐसा करना बिल्कुल ही गलत आदत है, क्योंकि सुबह सूर्योदय होते ही हमारे शरीर में एसिड अधिक बनना शुरू हो जाती है, जिसको संतुलित बनाए रखने के लिए क्षार की आवश्यकता होती है। वहीं चाय पीने से शरीर में एसिड तेजी से बढ़ जाता है, जो शरीर का तापमान बढ़ा देता है, जिसकी वजह से हमें पेट खराब होने की नौबत तक आ सकती है। तीसरा, बहुत लोगों को देखा गया है कि वे फ्रेश होने के लिए जाते हैं तो दो से तीन मिनट में ही बाहर निकल आते हैं, जिसके कारण उन्हें दिन में कई बार शौच के लिए जाना पड़ता है और पेट पूरी तरह साफ नहीं हो पाता। कब्जियत के कारण भी ऐसी स्थिति का सामना करना पड़ सकता है, पर दोनों ही स्थितियां हमारे स्वास्थ्य के लिए बेहद अधिक हानिकारक हैं। जबरदस्ती शौच के लिए ना बैठें। अगर ऐसी परेशानी है तो शीघ्र से शीघ्र अपना इलाज कराएं। चौथा, अपना मल त्याग करते समय व्यक्ति को कभी भी जोर नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि जोर लगाने से बड़ी आंत और मलाशय पर अधिक दबाव पड़ता है, जिससे आपकी बड़ी आंत और मलाशय में सूजन और घाव हो जाता है। इससे हमें पाचन तंत्र से जुड़े गंभीर बीमारियां हो सकती हैं, जिसमें बवासीर और भगंदर रोग प्रमुख है। इसलिए पानी पीकर ही शौच जाने की आदत डालें। ऐसा करने से मल त्याग करने में आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं होगी। पांचवा, अक्सर देखा जाता है कि लोग शौच करते समय शौचालय में तंबाकू खाकर थूक देते हैं, जो सेहत के लिए ठीक नहीं होता। ऐसा करने से दूसरे लोगों को अपना मुंह बंद करके शौच करना पड़ता है। अगर मुंह बंद करके शौच किया जाए तो कई तरह की बीमारियां होने का खतरा बहुत अधिक बढ़ जाता है। छठा, लोगों को प्रेशर आने पर शौच को बिल्कुल भी रोकना नहीं चाहिए। यह कब्ज का कारण भी बन सकता है।
इसके अलावा शरीर में कई तरह के रोग उत्पन्न हो सकते हैं। शौच से आने के बाद आपको अपने हाथों को अच्छी तरह से हैंड वॉश से धो लें, नहीं तो मल का अंश आपके हाथ में रह सकता है। तो दोस्तों, आप भी शौच से जुड़े इन नियमों का पालन जरूर करें। दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में आप हमें ज़रूर बताएं। दोस्तों, यदि आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे तो आप हमारी इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो ज़रूर करें। तो दोस्तों, फिर मिलते हैं ऐसे ही ज़बरदस्त टिप्स के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। आप सभी अपना ख्याल रखना।